तो finally guys Indian bike से ड्राइविंग 3D के अंदर फ्रैंकलिन के पास में आ चुकी है Defender car. लेकिन सवाल निकल के ये आता है कि आखिर फ्रैंकलिन के पास में ये कार कहां से आ गई। तो चलो फिर इसी बात का पता लगाते हैं। तो ये बात है कुछ एक हफ्ते पहले की, जब हमारे फ्रैंकलिन का बर्थडे था और लिटरली भाई हमारे फ्रैंकलिन के बर्थडे पर बहुत तगड़ी तगड़ी गिफ्ट आई है। पहले मैं आपको वो दिखा देता हूँ। तो देखो यार कितनी सारी व्हीकल्स आई है। सामने आपको जो हमर कार दिख रही है ना, वो फ्रैंकलिन के पापा ने उसको गिफ्ट करी है। और हमर कार के साइड में जो निसान जीटीआर है ना, वो फ्रैंकलिन की मम्मी ने उसको गिफ्ट करी थी। भाई मम्मी पापा वो तो फ्रैंकलिन के जैसे। खैर चलो साइड में जो एक और लैम्बोर्गिनी टायर जो है ना, वो फ्रैंकलिन की बहन ने उसको गिफ्ट करी थी और रॉकी बाइक उसे उसके छोटे भाई ने गिफ्ट करी थी। बट हमारा जो क्वेश्चन है वो है Defender car का। तो Defender car उसे उसके नाना जी ने गिफ्ट करी थी। बाकी फिलहाल के लिए अभी हमारी जो Defender car है ना, वो अभी एयरपोर्ट एरिया पर है। तो चलो फिर जल्दी से एयरपोर्ट चलते हैं और अपनी Defender car को लेके आते हैं। और एयरपोर्ट जाने के लिए हम लोग अपनी लैम्बोर्गिनी टायर्सों का यूज करेंगे, क्योंकि यार लगना चाहिए कि मामला भारी है सामने वाले का। बाकी यार इस कार के साथ में छोटी सी प्रॉब्लम है, जब भी रास्ते में कोई सा भी ब्रेकर आता है ना, इसका गेट खुल जाता है। एंड भाई पहले तो आप मेरी लैम्बोर्गिनी टायर्सों को देखो यार, कितनी तगड़ी लग रही भाई, अंदर से देखो क्या बढ़िया लगती है। और देखो सामने भी एक और लैम्बोर्गिनी है, शायद से ये लैम्बोर्गिनी V2 है, वैसे मुझे कंफर्म नहीं पता है, आप लोग मुझे कमेंट करके बताओ। और अब देखो ये जैसे ही मैंने ब्रेकर पे चढ़ा ना भाई, इसका जो गेट है वो उचक गया था। बाकी फाइनली गाइस हम लोग फिलहाल अभी आ चुके हैं एयरपोर्ट एरिया पर और सामने आपको जो वेयर हाउस दिख रहा है ना, उसी के अंदर अपनी Defender car यहाँ पर आई है। क्योंकि जब भी कोई इंटरनेशनल सामान प्लेन के थ्रू आता है ना, उसको वेयर हाउस के अंदर ही रखा जाता है। बाकी गाइस चलो जल्दी से भागते हुए चलते अंदर और अपनी Defender कार को निकाल के लेके आते हैं। सर मेरी Defender कार आई होगी।
अरे भाई आपकी Defender कार नहीं आई है।
ऐसा हो ही नहीं सकता सर, मेरे नाना जी ने ट्रांसपोर्ट से भेजा है।
भाई ट्रांसपोर्ट का मतलब एयरपोर्ट नहीं होता है, जाकर रेलवे स्टेशन पे चेक करो।
अरे यार क्या सुबह सुबह मजाक बना के रखा है। चलिए ठीक है यार गाइस एक छोटी सी मिस्टेक हो गई है, हमने ट्रांसपोर्ट का मतलब सीधा एयरपोर्ट समझ लिया था, इसीलिए हम लोग एयरपोर्ट आ गए थे। बट यहाँ पर तो हमारी Defender कार ही नहीं है। अब जैसा कि यहाँ का मैनेजर बोल रहा है कि एक बार रेलवे स्टेशन पे जाके चेक करो, तो फिर चलो यार यहाँ से चलते हैं और रेलवे स्टेशन को चेक करके आते हैं। वैसे यार गलती मेरी है, मुझे नाना जी से पूछना था कि हमारी जो कार आ रही है वो एयरपोर्ट से आ रही है या फिर रेलवे स्टेशन के थ्रू आ रही है। और अगर एक बार ही रेलवे स्टेशन के थ्रू भी आ रही है तो भाई कौन सी ट्रेन के अंदर आ रही है, हमें ये भी तो पता नहीं है यार। तो इसी का पता लगाने के लिए मैं सोच रहा हूँ कि अभी मैं नाना जी को फोन लगा देता हूँ और उनसे पूछ लेता हूँ कि नाना जी अगर ट्रेन से भी आ रही है तो कौन सी ट्रेन से आ रही है, मतलब कौन से शहर से आ रही है। ऑल राइट गाइस, तो मेरी उनसे बातचीत हो चुकी है। उनका कहना है कि तुम्हारी जो Defender कार आ रही है ना, वो मुंबई से आ रही है। और उन्होंने मेरे से ये भी बोला है कि बेटा टाइम से पहुंच जाना, वरना तुम्हारी कार कहीं और निकल जाएगी, फिर तुम परेशान होते रहोगे। तो चलो यार जल्दी से रेलवे स्टेशन पहुंचते, क्योंकि बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेने का भाई। एंड वेट गाइस, इस रेड कलर की कार के ऊपर खंबा गिर गया भाई, आराम से निकाल ले। ऑल राइट मैं भी आराम से निकाल लेता हूँ, वरना मेरे साथ भी कुछ गलत हो जाएगा। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार अपने शहर में, खंबा तोड़ दिया और भाई टूट गया तो टूट गया, उसको साइड में तो कर दो, कोई दूसरा परेशान ना हो। खैर ठीक यार, अब ऐसे लोगों का अपन क्या ही कर सकते हैं। एंड सामने हमारा आ चुका है रेलवे स्टेशन, लेकिन भाई वेट, हमारी रेल कहाँ गई भाई? ये तो बहुत ही टेंशन वाली बात है, क्या हम लोग लेट आए हैं या फिर जल्दी आ गए भाई, इसका पता लगाना पड़ेगा। मुझे यहाँ पर किसी से पूछना पड़ेगा कि क्या ये ट्रेन आई नहीं है या फिर आगे चली गई है। पता करता हूँ यार, जल्दी से पता करता हूँ। मेरी कार को क्या हो रहा है, ये वाइब्रेट हो रही है।
ऑल राइट, तो यहाँ पर तो कोई भी नज़र नहीं आ रहा है, या ना टीटी है ना कोई ऑफिसर है। आ, सामने एक लड़की है, हम लोग उससे पूछने जाते हैं, अगर वो हमको बता दे तो। वैसे यार मुझे नहीं लगता कि वो बताएगी। हाँ अगर मैं अपनी लैम्बोर्गिनी को लेके जाता ना तो भाई वो मेरे साथ बैठ ही जाती। खैर बाकी सब लड़कियां एक जैसी नहीं होती है। चलो इससे बातचीत करते हैं। मैं मुंबई टू कल्याणपुर वाली ट्रेन आ गई क्या?
नहीं सर, वो बारह बजे आती है।
अच्छा चलिए ठीक है, thank you.
Welcome sir.
Okay guys, तो मैंने इस लड़की से बातचीत कर ली है। उनका कहना है कि जो ट्रेन आने वाली ना वो बारह बजे आने वाली और अभी हमारी घड़ी में दस बज रहे हैं। तो यार अब दो घंटे हम लोग क्या करें यार, कुछ सोचना पड़ेगा। ऐसा करता हूँ ना गाइस, हम लोग किसी रैंप चैलेंज को कंप्लीट कर लेते हैं, जब तक ट्रेन भी आ जाएगी और अपना दो घंटे भी कट जाएंगे और साथ में अपनी थोड़ी कसरत भी हो जाएगी। तो चलो फिर मैं तुम लोगों को रैंप लोकेशन पर लेके चलता हूँ। और वेट यार, मैं गलती से अपनी कार पर चढ़ गया हूँ। कितनी छोटी सी कार यार मेरी, उसके ऊपर कोई भी चढ़ सकता है। ऑल राइट गाइस, तो मैं अपने लैम्बोर्गिनी टायर्सों के अंदर बैठ चुका हूँ और अब मैं तुम लोगों को एक लोकेशन पर लेके जाने वाला हूँ जहाँ का जो चैलेंज है ना गाइस वो बहुत ही बढ़िया है। ऑल राइट गाइस, तो हम लोग आ चुके हैं लोकेशन पर और ये जो लोकेशन है ना वो हमारे घर के ही सामने है। बेचारी मेरा पड़ोसी टिल्लू क्या कर रहा है यहाँ पे यार? अबे हट जा भाई, मुझे गाड़ी अंदर लेके जाना है। अबे साले हट जाना, अगर तू मेरा पड़ोसी नहीं होता ना साले तेरे को टक्कर मारता और सीधा साथ में लेके जाता। खैर चलो गाइस, यहाँ से रास्ता हो चुका है, इसको मैं आराम से ले लेता हूँ। भाई इसका देखो ब्रेकर पे आते ही इसका गेट खुल जाता है, लगता है इसकी सर्विसिंग करवाना ही पड़ेगा। खैर अभी हमें फोकस करना है इस वाले रैंप पर। और भाई हल्की सी टक्कर हो गई है। ऑल राइट, इसमें भी टक्कर हो गई भाई, बिना टक्कर के जाऊंगा कि नहीं जाऊंगा मैं? अरे नहीं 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 नहीं, बच गया बच गया बच गया। ओके एक मिनट, ठीक है, यहाँ से अब निकलते हैं। एंड अब हम लोगों को बिल्कुल सीधा सीधा जाना है क्योंकि एक जैसे ही रास्ता आ चुका है। ऑल राइट, मैं निकल गया हूँ, निकल गया हूँ, निकल गया हूँ, निकल। यस गाइस, हम लोग वहाँ से निकल चुके हैं। लेकिन यार मेरी लैम्बोर्गिनी यहाँ पे कैसे अटक गया यार? यहाँ पे तो कुछ ऑप्टिकल है भी नहीं जिससे टकरा गई हो। खैर कोई बात नहीं, अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं और इसको मुझे पहले तो घूमने देना पड़ेगा, इसके बाद मेरा रास्ता क्लियर होगा। ऑल राइट, रास्ता क्लियर है। अब ये क्या मुसीबत है यार, ये क्या चीज़ है, हमें ये समझना पड़ेगा। और ये क्या भाई, टिल्लू की गर्लफ्रेंड यहाँ पे क्या कर रही है? अबे पागल आगे मत जा वरना पिचक जाएगी। ले मैं ही मार देता हूँ तेरे को, ये ले भाई, इसको मारना था भाई, मैंने इसको वैसे ही मार दिया बिना कोई चिंता चिंता। भाई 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 ये भाई ये क्या चल रहा है सीन क्या भाई, पीछे लेने दो गाड़ी को यार। अगर मेरी लैम्बोर्गिनी इसमें फंस जाती तो मैं वॉइड में चला जाता। खैर कोई बात नहीं, यहाँ से रास्ता क्लियर है, यहाँ से निकलते फटाक से एंड निकल गया यार। मैं तो सोचा था कि दब जाऊँगा मैं। खैर कोई बात नहीं, इन सारी चीज़ों को भी हम लोग पार कर देते हैं। और अब मुझे लग रहा है कुछ आगे खतरनाक सा आने वाला है क्योंकि आगे का रास्ता पूरा क्लियर दिख रहा है। ओ भाई आगे नदी है और ये छोटा सा एक हमको टर्न देखने को मिलता है। एंड वेट, ये क्या चीज़ है यार, मुझे कौन से वाले पे जाना है? शायद से लेफ्ट वाले पे जाना है, तो मैं लेफ्ट वाले पे टर्न लेके इसके ऊपर चढ़ जाता हूँ। एंड मुझे सामने की साइड में उतरना है, तो ठीक है भाई, सही मौका देख के मैं यहाँ पर उतर जाता हूँ। और अब शायद मुझे राइट साइड में जाना है, तो इसका भी मुझे सही, यार ये थोड़ा सा तुमको नहीं दिख रहा है क्या, थोड़ा सा टेढ़ा है ये, या फिर मुझे ऐसा लग रहा है। अबे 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 रुक जा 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 रुक जा, वरना गिर जाऊँगा मैं नीचे।
ठीक है भाई यहाँ से पीछे लेने दो यार, ये तो काफ़ी ज़्यादा रिस्की काम दिख रहा है। ऑल राइट, ये उसकी जगह पे घूम रहा है तो मुझे यहाँ पर कोई टेंशन वाली बात नहीं है। और अब मुझे इसके ऊपर जल्दी से चढ़ा देना है, वरना भाई ये फिर से, ओ वेट, ओके ओके निकल गया निकल गया, चलो जल्दी से निकाल लेता हूँ। अरे न, न, अरे नहीं यार भाई नीचे नहीं गिरना था यार, फिर से आ जाता हूँ यहाँ पे यार अब मैं। ऑल राइट गाइस, तो मैं फिर से आ चुका हूँ और अब मुझे पता है कि क्या करना है। तो मैं जल्दी जल्दी से पहले तो ये वाले टर्न को मैं कंप्लीट कर देता हूँ एंड फिर राइट वाले टर्न के बारे में सोचेंगे। एंड वेट यार, मेरा गलती से एक टायर नीचे चला गया था, फिलहाल अभी वो ऊपर फिर से आ चुका है और अब मुझे सही टाइमिंग देखना है इधर साइड में जाने के लिए। एंड ओके, इस बार ये निकल गया ना तो अगली बार ये जैसी घूमने आएगा, मतलब घूमेगा ना, तभी मैं अपनी कार को इसके ऊपर चढ़ा दूंगा। पहले मुझे टर्न लेने के लिए एक बढ़िया सी स्पेस चाहिए। ओके इतनी सही I think. And चलो अभी स्टार्ट करते हैं, आगे बढ़ाते हैं। ओके ओके ओके, निकल गया निकल गया निकल गया। अबे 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 फंस गया भाई, मेरी गाड़ी फंस गई है भाई। मत मत, मैं गिरना नहीं गिरना नहीं गिरना नहीं नहीं। ओके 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 निकल गया। अरे न, फंस गए भाई। ओके रुको रुको रुको, ये फिर से ऊपर आएगा ना तो मैं बच जाऊंगा। ओके होल्ड करता हूँ थोड़ा सा, एक सेकंड के लिए मुझे होल्ड करना है। ओके आजा भाई आजा आजा, रेस रेस देता हूँ थोड़ा आगे तक। अरे भाई भाई, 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 रुक जा रुक जा, ब्रेक लग गया लग गया लग गया। ओके अरे नहीं यार, ब्रेक की जगह मेरे से एक्सीलेटर दब गया भाई, मुझे नहीं करना यार ये रैंप वैम्प, छोड़ो यार। वैसे यार अभी दोपहर के बारह भी बज चुके हैं, तो मेरे हिसाब से हमें अब जल्दी से रेलवे स्टेशन की तरफ निकलना चाहिए क्योंकि हमारी ट्रेन वहां पर आ चुकी है। और मैं ये बिल्कुल भी नहीं चाहता हूँ कि यार मैं ट्रेन को मिस कर दूँ और उसके बाद में मुझे बहुत सारी परेशानी हो। तो चलो फिर जल्दी से अपन लोग रेलवे स्टेशन की तरफ पहुंच जाते हैं। बाकी गाइस आप लोग मुझे कॉमेंट करके बताओ कि आप लोगों को वीडियो कैसी लगी अभी तक, और अगली बार हम लोग एनिमेशन में क्या करें वो भी आप लोग मुझे कॉमेंट करके बता देना। बाकी अभी हम लोगों को जल्दी से निकलना है रेलवे स्टेशन की तरफ। ओके गाइस, तो भाई लिटरली यार मैं अपनी कार को बहुत ही तगड़े तरीके से भगा के लेके आया हूँ क्योंकि बारह बज चुके हैं और अपनी ट्रेन भी आ चुकी है। तो अपनी लैम्बोर्गिनी को हम लोग साइड में पार्क कर देते हैं एक बढ़िया सी जगह पर। I think ये वाली जगह काफी सही है। एंड यहाँ से उतरते हैं और ये जो ट्रेन है ना उसके राइट साइड में जो एरिया है वहाँ पर हमें अपनी कार शायद से मिल सकती है। चलो जल्दी से वहाँ पर पूछताछ करते हैं। हेलो सर, मुंबई से मेरी Defender car आने वाली थी।
हाँ मुझे पता है, एक बार तुम ट्रेन की हालत देखो, हमारी ट्रेन बीच में से अलग हो गई थी, इसी वजह से आपका जो सामान है हमें पुलिस स्टेशन भेजना पड़ा।
मेरी कार तो ठीक है ना सर?
हाँ तुम्हारी कार बिल्कुल ठीक है।
यार गाइस हमारी जिंदगी के दुख तो खत्म ही नहीं हो रहे भाई। पहले कहाँ जाना था फिर कहाँ आ गए, और अब बोल रहा है कि भाई पुलिस स्टेशन जाओ। यार कितने चक्कर लगवा रहे हैं हमारे को ये। अगर इस बार मुझे मेरी कार नहीं मिली ना लिटरली भाई इस बंदे का तो मैं पहले मुंह तोड़ूंगा, इसके बाद मैं पूरी ट्रेन को फोड़ दूंगा। मैं मजाक बना के रखा यार सुबह से भाई, कितना परेशान कर रहे हैं भाई। पहले जाओ उधर, फिर जाओ इधर, फिर यहाँ बोल रहा है कि पुलिस स्टेशन जाओ। अब ऐसा ना हो भाई पुलिस स्टेशन जाने के बाद में वो बोले कि तुम्हें कार शोरूम पे जाना है। खैर यार ऐसा ना हो तो काफी बढ़िया है क्योंकि मेरे लैम्बोर्गिनी का तेल भी खत्म होने वाला है। और फिलहाल मैं अपना जो वॉलेट है ना वो घर पर ही छोड़ के आ गया हूँ। अगर मेरी गाड़ी में से पेट्रोल कम हो गया, मतलब कि खत्म हो गया, तो भाई मेरी कार तो बीच में रह जाएगी। खैर ऐसा कुछ भी नहीं होगा क्योंकि मुझे पूरा विश्वास है अपनी लैम्बोर्गिनी पे कि वो मुझे सही सलामत छोड़ देगी। एंड वेट भाई ब्रेक लग जा लग जा।
अरे भाई तगड़ा वाला एक्सीडेंट होता होता बच गया भाई। उस सामने वाले की गाड़ी तो खड़ी हो गई थी एक साइड से। इसमें पूरी गलती मेरी है यार, मैं कुछ ज़्यादा ही तेजी से अपनी कार को चला रहा हूँ क्योंकि यार मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ अपनी डिफेंडर कार को लेने के लिए। ऑल राइट, यहाँ से हमको लेना है लेफ्ट साइड में टर्न और अभी हमको बिल्कुल सीधा जाना है, बिल्कुल सीधा चलना है। आगे कोई गाड़ी तो नहीं है ना? ओके, आगे कोई गाड़ी नहीं है। यहाँ से हम लोगों को लेना है राइट में टर्न। राइट में टर्न लेने के बाद में एक रास्ता जा रहा है ना, वहाँ पे हमको लेफ्ट का टर्न ले लेना है। एंड फाइनली गाइस हम लोग आ चुके हैं पुलिस स्टेशन में। अब हम लोग अंदर जाएंगे और वहाँ पर जो सर बैठे ना उनसे बातचीत करेंगे। और जरा सोचो अगर यहाँ पर भी हमें अपनी कार नहीं मिली तो हम लोग क्या करेंगे। मैं पता है क्या करूंगा, इस ऑफिसर से एकेएम लूंगा और इन सारे लोगों को मार दूंगा। खैर चलो अभी इनसे हम लोग बात कर लेते हैं। ओ सॉरी सॉरी सर, मैं गलती से ऊपर चढ़ गया। सर क्या रेलवे स्टेशन से मेरी डिफेंडर कार आई है?
अच्छा तो वो डिफेंडर कार तुम्हारी है?
हाँ सर वो मेरी कार है।
ठीक है, फिर राइट में जो दीवार है ना वहाँ पर चले जाओ, तुम्हें तुम्हारी कार मिल जाएगी।
Thank you so much sir. Okay guys, तो इस दीवार के पीछे ना अपनी डिफेंडर कार है। चलो भाई जल्दी से चलते हैं यार, मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ अपने नाना जी की गिफ्ट करी हुई डिफेंडर कार को देखने के लिए। भाई अपनी डिफेंडर कार कितनी बढ़िया लग रही है, चलो इसे रोड पे चलाते हैं। और ये लो गाइस हम लोग आ चुके हैं रोड पर। अब इसको यहाँ से हम लोग थोड़ा सा आगे चलाएंगे और भाई क्या मस्त चल रही है। तो बस गाइस आज की वीडियो के अंदर बस इतना ही था। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो जल्दी से वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और Instagram पे जाके मुझे फॉलो कर लेना, साथ में अपना व्हाट्सएप का चैनल है उसको भी जाके फॉलो कर लेना। बाकी मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, love you all.